Hello friends, welcome to jk agriculture classes. यह soil science का part-10 है। इसमें आप सभी को biofertilizer यानी कि जैव उर्वरक के बारे में डिटेल में बताएंगे, जिसमें आप सभी को biofertilizer क्या है, इसका अर्थ, biofertilizer के प्रकार, biofertilizer के लाभ और इसके प्रयोग करने की विधियां आदि पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें आप सभी को राइजोबियम, BGA यानी कि नीलहरित शैवाल, एजोटोबैक्टर, Azolla इत्यादि के बारे में बताएंगे। यह BSc agriculture first semester soil science का part-10 है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैव उर्वरक क्या है? वह उर्वरक जो विभिन्न प्रकार के जीवों से मिलकर बने होते हैं, जो परोक्ष या प्रत्यक्ष रूप से पोषक तत्व प्रदान करते हैं, जिससे पौधों को लाभ होता है, जैव उर्वरक कहलाते हैं। यह मुख्यतः दो भागों में विभाजित किए जाते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकारक जैव उर्वरक, फास्फोरस घुलनकारक जैव उर्वरक। तो सबसे पहले देखते हैं नंबर एक, नाइट्रोजन स्थिरीकारक। नाइट्रोजन स्थिरीकारक जैव उर्वरक दो भागों में विभाजित किए जाते हैं। फर्स्ट है सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकारक, जिसमें राइजोबियम बैक्टीरिया, BGA यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी, Azolla इत्यादि आते हैं। नेक्स्ट है असहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकारक, इसमें नॉस्टॉक, एजोटोबैक्टर, बेसिलस, क्लोरोबियम इत्यादि आते हैं। नाइट्रोजन के बाद फास्फोरस दूसरा सबसे आवश्यक पोषक तत्व है। अघुलनशील फास्फोरस को घुलनशील फास्फोरस में स्यूडोमोनास स्ट्रेटा बदलता है, जबकि माइकोराइजा बैक्टीरिया अघुलनशील नाइट्रोजन को घुलनशील नाइट्रोजन में परिवर्तित करता है। ये जीवाणु गेहूं, मक्का, धान और सोयाबीन के उत्पादन में 10 से 15% तक वृद्धि करते हैं। नेक्स्ट है राइजोबियम जैव उर्वरक। जैव उर्वरकों में राइजोबियम सबसे महत्वपूर्ण जैव उर्वरक है, जिसका प्रयोग दलहनी फसलों में किया जाता है। राइजोबियम बैक्टीरिया वायुमंडलीय नाइट्रोजन को दलहनी फसलों के जड़ग्रंथियों में स्थापित करता है। यह जीवाणु नाइट्रोजन को फसलों में नाइट्रेट और अमोनिकल रूप में उपलब्ध कराता है। राइजोबियम जीवाणु द्वारा प्रतिवर्ष दलहनी फसलों में 20 से 25% तक नाइट्रोजन उपलब्ध होती रहती है, जिससे फसलों में 15 से 20% या 25% फसल उत्पादन में वृद्धि होती है। राइजोबियम जीवाणु के प्रयोग द्वारा भूमि उर्वरक शक्ति वृद्धि होती है। राइजोबियम द्वारा भूमि में उर्वरक शक्ति में वृद्धि होती है। राइजोबियम बैक्टीरिया का प्रयोग बीजोपचार विधि से होता है। नेक्स्ट है राइजोबियम की कुछ प्रजातियां जो मुख्यतः दलहनी फसलों में प्रयोग की जाती हैं और उससे संबंधित फसलें। राइजोबियम मेलिलोटी, इसका प्रयोग रिजका और सेंजी में किया जाता है। राइजोबियम ट्राइफोलियाई, इसका प्रयोग बरसीम में किया जाता है। नेक्स्ट है राइजोबियम लेग्यूमिनेसेरम, इसका प्रयोग मटर और मसूर में किया जाता है। नेक्स्ट राइजोबियम फेसियोलाई, इसका प्रयोग अरहर और उड़द और मूंग में किया जाता है।
राइजोबियम जपोनिकम, जिसका प्रयोग सोयाबीन में किया जाता है। नेक्स्ट है राइजोबियम ल्यूपनी, इसका प्रयोग ल्यूपनी में किया जाता है। नेक्स्ट है राइजोबियम स्पीसीज, लोबिया, मूंगफली, चना, ग्वार और लूसन इत्यादि फसलों में किया जाता है। नेक्स्ट उर्वरक है एजोटोबैक्टर। एजोटोबैक्टर जैव उर्वरकों का प्रयोग अदलहनी फसलों में किया जाता है, यानी कि जो फसलें दलहनी नहीं होती हैं उसमें किया जाता है, जैसे कि गन्ना है, बाजरा, गेहूं, धान इत्यादि। इस उर्वरक द्वारा मृदा में 25 से 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर नाइट्रोजन उपलब्ध होती रहती है, जिससे 10 से 15 परसेंट उत्पादन में वृद्धि होती है। एजोटोबैक्टर की दो प्रजातियां जो मुख्यतः प्रयोग में लाई जाती हैं। नंबर एक है एजोटोबैक्टर क्रोकोकम, नंबर दो है एजोटोबैक्टर एजिलिस। नेक्स्ट जैव उर्वरक है नील हरित शैवाल। इन्हें साइनोबैक्टीरिया भी कहा जाता है। यह एक कोशिकीय जीवाणु होते हैं जो तंतु के आकार के होते हैं। इस जीवाणु द्वारा वायुमंडलीय नाइट्रोजन को धान के खेत में भूमि में एकत्र किया जाता है। नील हरित शैवाल द्वारा प्रकाश संश्लेषण से ऊर्जा ग्रहण करके वायुमंडलीय नाइट्रोजन भूमि में स्थिरीकरण करता है। नील हरित शैवाल स्वतंत्र रूप से जीवन यापन करने वाला एक जीवाणु होता है, जिन्हें धान के खेत में प्रयोग किया जाता है। धान के खेत में सदैव पानी भरा रहता है, जिस कारण इनकी वृद्धि और विकास अच्छा होता है। नील हरित शैवाल द्वारा 20 से 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर भूमि में नाइट्रोजन एकत्र की जा सकती है। इससे अम्लीय और क्षारीय भूमियों का सुधार भी किया जाता है। नील हरित शैवाल का प्रयोग गेहूं के खेत में करने पर 7 से 14 परसेंट तक उत्पादन में वृद्धि पाई गई है। नील हरित शैवाल की कुछ मुख्य प्रजातियां जिनका प्रयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है, जिसमें नॉस्टॉक, एनाबीना, क्लोथ्रिक्स, ओलोसिरा, सिलिद्रोस्पर्म इत्यादि प्रमुख हैं। नेक्स्ट जैव उर्वरक है Azolla. यह ठंडे पानी में उगने वाला घास है जो तालाबों, पानी भरे स्थानों में तैरती रहती है। इसका धान के खेत में जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसकी वृद्धि इतनी तेज होती है कि 20 से 30 दिनों में दोगुनी हो जाती है। Azolla की नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्षमता ज़्यादा होती है। यह शीघ्र ही कार्बनिक पदार्थ में परिवर्तित हो जाता है, जिससे भूमि की भौतिक दशा में सुधार होता है। Azolla की 12 टन मात्रा प्रयोग करने से 20 से 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर नाइट्रोजन की प्राप्ति होती है। Azolla का प्रयोग थाईलैंड, वियतनाम, मलेशिया और चीन इत्यादि देशों में किया जाता है। Azolla की कुछ पिक्चर्स इस प्रकार हैं। यह घास की तरह इस प्रकार तालाबों में देखा जाता है। जैव उर्वरकों के प्रयोग करने की विधियां, इसकी मुख्यतः तीन विधियां हैं जो मुख्य रूप से प्रयोग की जाती हैं। नंबर एक है मृदा उपचार विधि यानी कि सॉइल ट्रीटमेंट मेथड। नंबर दो है बीज उपचार विधि, सीड ट्रीटमेंट मेथड। नंबर तीन है पौध उपचार विधि, सीडलिंग्स ट्रीटमेंट मेथड। नंबर एक देखते हैं मृदा उपचार विधि।
जैव उर्वरकों के प्रयोग करने की यह मुख्य विधि है। मृदा उपचार विधि द्वारा मुख्य रूप से एजोटोबैक्टर उर्वरक का प्रयोग किया जाता है। इसका एक पैकेट गोबर में एक अनुपात पाँच के अनुपात में मिलाया जाता है। कभी कभी एजोटोबैक्टर का पानी में घोल बनाकर खेत में छिड़क दिया जाता है। इस विधि द्वारा एक हेक्टेयर में 10 से 12 पैकेट एजोटोबैक्टर लगता है। नेक्स्ट है नंबर दो, बीज उपचार विधि। इस विधि का प्रयोग सभी जैव उर्वरकों में किया जाता है। इस विधि को बुवाई से पूर्व किया जाता है, जिसमें बीज में कल्चर द्वारा उपचारित करके प्रयोग में लाया जाता है। इसमें 10 परसेंट तक गुड़ या चीनी के घोल का प्रयोग किया जाता है। इसमें गुड़ या चीनी का प्रयोग चिपचिपाहट लाने के लिए किया जाता है। इसके घोल में दो ग्राम गोंद भी मिलाया जा सकता है, जिससे कल्चर अच्छी तरीके से चिपक जाए। इसके उपरांत इस घोल में 15 मिनट तक निर्जीवीकरण करने के लिए, स्टरलाइजेशन करने के लिए उबाला जाता है और घोल को ठंडा कर दिया जाता है। अब इस घोल में एक पैकेट जो 200 ग्राम का होता है, जीवाणु कल्चर मिलाया जाता है और अच्छी तरह से निश्चित मात्रा में बीज में पानी मिला दिया जाता है, जिससे बीजोपचार हो जाता है और इसे अच्छी तरह से हवा में सुखा लिया जाता है। सूखने के पश्चात इसे खेत में प्रयोग कर दिया जाता है। इस प्रकार आप इससे कुछ पिक्चर्स देख सकते हैं। नेक्स्ट है नंबर तीन, पौध उपचार विधि। एजोटोबैक्टर जैव उर्वरक के लिए इसी विधि का प्रयोग किया जाता है। धान या सब्जियों की फसलों में जिनकी रोपाई की जाती है उनमें इस विधि का प्रयोग किया जाता है। घोल के पानी में चिपचिपाहट पैदा करने के लिए गोंद या अन्य पदार्थ भी मिलाए जा सकते हैं। इस विधि में सात से आठ पैकेट कल्चर प्रति हेक्टेयर का प्रयोग किया जाता है। प्रत्येक पैकेट को 15 से 20 लीटर पानी के घोल में मिलाकर तैयार किया जाता है। इस विधि का प्रयोग निम्न फसलों में किया जाता है कि जैसे कि केला, गन्ना, आलू, शकरकंद इत्यादि। जिनमें वानस्पतिक प्रवर्धन होता है उनमें इस विधि का प्रयोग किया जाता है। इस विधि में पौधे को कल्चर में पाँच मिनट तक डुबोया जाता है और इसके बाद रोपाई की जाती है। यह विधि बहुत ही सर्वोत्तम मानी जाती है। यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you for watch this video.